हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy S twenty one series के बारे में। जैसे कि S21 हो गया, S21+ हो गया, S21 plus, S twenty one ultra हो गया। तो इन तीनों ही मॉडल के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जो कि सैमसंग की तरफ से लेटेस्ट कुछ दिनों पहले लॉन्च किए गए हैं। और आज हम बात करेंगे इसके नेटवर्क सेटिंग के बारे में, क्योंकि ये अहम पार्ट होता है गेम फ़ोन के फ़ोन का, क्योंकि नेटवर्क का सेटअप आप लोग काफ़ी आसान तरीके से मतलब मैं बताने वाला हूँ। और नेटवर्क सेटिंग को आप लोग को मैं बताने वाला हूँ कि भाई किस टाइप से आप लोग करेंगे जिससे आप लोग को काफ़ी बेटर यहाँ पे नेटवर्क मिल जाएगा, जिसमें आप लोगों को कोई भी नेटवर्क से रिलेटेड किसी प्रकार की परेशानी यहाँ पे नहीं होगी, ठीक है ना। सो वीडियो स्टार्ट करते गए, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो देखिएगा, सबसे पहले आप लोग करिए क्या ना, प्ले स्टोर ना ओपन करिए, गलती से ओपन हो गया वो। वैसे आप लोग को सेटिंग ओपन करना है, यहाँ पे आप लोग कनेक्शन वाली सेटिंग में क्लिक कर देना है और हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलता है मोबाइल नेटवर्क साइज पे क्लिक कर देना है। वैसे बेसिकली डिवाइस तो फाइव जी है, बट आप लोग जो है अभी फोर जी ही यूज़ करते बेटर है, क्योंकि अभी फाइव जी इंडिया में आया नहीं। वैसे मैं इंडिया में रहता हूँ एंड अभी तो मेरे एरिया में फाइव जी का कोई सपोर्ट नहीं, इसलिए अभी मैं फोर जी यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग सिंपली इसको नेटवर्क मोड पे आप लोग इसको L T three G auto connect रहने दीजिएगा। देख सकते हैं आप लोग फाइव जी अगर तो फाइव जी आप लोग कर सकते हैं, डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर। और यहाँ पे आप लोग को नेटवर्क ऑपरेटर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को सेलेक्ट ऑटोमेटिक रहने देना है, ठीक है ना। यहाँ पे हमने इसको रजिस्टर कर दिया नेटवर्क को ऑटोमेटिक में। ऑटोमेटिक में रहने का क्या होगा कि आप लोग को नेटवर्क में कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी। मतलब कि आता है ना इस टाइप का प्रॉब्लम, जैसे आप लोग अगर इसको मैनुअली रखेंगे तो ये सर्चिंग करते हैं नेटवर्क काफ़ी लेट आप लोग के फ़ोन में नेटवर्क पकड़ेगा। बट अगर आप लोग इसको ऑटोमेटिक रखते हैं तो काफ़ी बेटर नेटवर्क मिलेगा, क्योंकि हम ऐसी लोकेशन में रहते हैं, जैसे मेरी बात करूँ तो ऐसी लोकेशन में रहते हैं जैसे अभी भी आप लोग जैसे नेटवर्क यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। तो मतलब आमतौर पे इस टाइप की दिक्कत आप लोग को बेसिकली नहीं आएगी। जहाँ पे नेटवर्क मिलता है वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी आसान तरीके से नेटवर्क मिलेगा, बट जहाँ पे नहीं है वहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ऐसा ही होता है। ऐसा ज़रूरी नहीं रहता कि भाई जहाँ पे नहीं है वहाँ पे मिल जाए, ऐसा कुछ नहीं रहता। मैं आप लोग सिर्फ ऐसी सेटिंग बता रहा हूँ जो कि आप लोग को सेट करना चाहिए, ठीक है ना। इस टाइप से आप लोग नेटवर्क की प्रॉब्लम मतलब नेटवर्क की प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं और नेटवर्क सेटअप यहाँ पे कर सकते हैं। कभी कभी होता क्या है ना कि हम ऐसी लोकेशन में चले जाते हैं जहाँ पे नेटवर्क बिल्कुल भी नहीं रहता, फिर हम वापस से उस लोकेशन में आते हैं जहाँ पे नेटवर्क मिलता है, तो काफ़ी लेट हमारे फ़ोन में अगर नेटवर्क मिलता है तो उस टाइम पे क्या करें आप लोग जल्दी नेटवर्क पाने के लिए आप लोग अपने फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल के देखिए, उसकी एरोप्लेन मोड में डाल के ऑन करिए, फिर आप लोग के फ़ोन में जो है नेटवर्क काफ़ी फास्ट यहाँ पे पकड़ लेता है। अगर आप लोग को फास्ट नेटवर्क पकड़ना है तो आप लोग एरोप्लेन मोड का यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। और कुछ इस टाइप की सेटिंग मिलती है, ज़्यादा कुछ सेटिंग्स तो नहीं मिलती, बट बेसिक है, बेसिक्स है, मतलब इसके अलावा आप लोग और भी ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। एंड उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.